आज कई एपिसोड समर्पित है जायदाद हथियाने वाले उन पेशेवर लोगों के नाम जिनके तौर तरीकों ने हमें ये एपिसोड भनाने के लिए उकसाया आज आज कर अद क्だु攻 उ हब झान का अज क्ऌड़त है जायद आज में पेट substantive अOK झान को कि एlex बैस कि ए्रये का यרכ हुण प्रया के गिवसोडने एपिसोड पस references को अजी उस मोतिनकर वाले बंगले को कभा लिक खालि कर वा रही हो कि मैं अस होटे से कंश्च करो ओऄा आज तुम्हारा वी चिराग कर लो य में चिन को दो मकान खाली करें अमा बेगम, अरे छिराद की तर तो ज्यानी नी चिया मेरा, छिराद की आपने गुल गई भाई, हाँ, छिराद छिराद, छिराद- अची देखना कहीं ऊपर वाले खाने में नहो अहा, मिल गईा बेगम, छिराद की गईा देखो कि अभाई अब भाई अभाई यह अवार्ट जील क्या पर रिए हो जिन को गर्ती से अपने चिराग में किराई दा रहां बेठा अब यह निकलने के डेर्ड लाख मांग रहा है लाख शो, लाख शो, लाख शो, लाख शो खले लो, तली, वार टरफ देखे भाई साब मैं आपके पाओं पकरता हूँ आप मेरा मकान क्elsonoscope खाली कर दे मैं बेवकूफ कैसे हो सकते हैं बेवकूफ तो मैं हूँ जिसने आप जैसे महापुरुष को मकान कराये पर दिया है भाई कराये पर ही दिया है मुफ तो नहीं दिया देखिए भाई साब मैं जगडे में नहीं पढ़ना चाहता आपने आज तक कुल 30,000 रुपय कराया दिया मैं आपको 50,000 वापस करने को तयार हूँ आप मेरा मकान खाली कर दे सेड साब पिछले पांच साल में आपके मकान की कीमत 5,000,000 बड़ी है और आप मुझे सिर्फ 50,000 रुपय देगे चलता करना जाते है भई कम से कम धाई लाग तो होने चाहिए अरे भया मकान मेरा है कीमत मेरे मकान की बड़ी है भई तब ही तो कह रहा हूँ इसमें से धाई लाग तुमारे वरना सारे के सारे मेरे ना होते और मेरे गुरू, तू एक लाख रुपय ले और मेरा पिछा छोड़ ना, पूरे धाई लाक और वो भी आज की डेट में, कल अगर कोठी कीमत बढ़ गई, तो मेरा हिस्सा भी बढ़ जाएगा ठीक है भाईया, मेरी गलती है, तो मुझे भूब इतनी बढ़ेगी, ये दो लाक रखो, और बाकी के पचास आर का इंतिजाम अश्याम तक कर दूँगा हाँ, सेट साब ज़रा जल्दी करना, अगर प्रॉपटी की कीमत बढ़ गई, तो हिसाब कीताब ज़रा दुबारा करना पड़ेगा किसकी कीमत ना बढ़ जाए, क्या बढ़ बढ़ा रहे हो ओह, जगा दिया ना, कितनी बार कहा है कि जब अच्छा सपना आ रहा हो, तो मच जगाया करू तुम तो ऐसे कह रहो जैसे तुम्हारा सपना नैशनल लेटवर्क पर टेली कास्ट हो रहा है, मुझी के बढ़ा तुमे कौन सा सपना आ रहा है प्रिती मुझे सपना आ रहा था कि हमारा मकान मालिक मेरे कदमों में धाई लाक रपे रखके गडगड़ा रहा है, मेरा मकान खली कर दो, मेरा मकान खली कर दो तुम तो ना बस दिन रात प्रॉपर्टी हडपने के सपने देखते रहा करो पिसकी तुम देखना है कि हमारा यही मकान माली हमें से तंग आकर हमें ही यह मकान पेज़ जगा वो भी सस्ते में बीबी जी नीचे वालों ने पेर पानी बन कर गया अब यह बर्तन कैसे साफ करने है तु ऐसे गार जितना भी कूडा करके ढाना नीचे वालों के ब्रांदे में फैंक दे नहीं साब जी ये का मैं नहीं करूंगी तु बीस रुपे जादा ले लिया गार और जाते हुए सारा कूडा नीचे फैंक दे गार साब जी मैं यहाँ बर्तन साफ करने आतू ना कि आपके जगड़े करवाने हजीब बात है लोग पैसे लेकर भी काम करने को तक्यार नहीं सच्चाई भलाई इमानदारी परुपकार अधर्श इन चीजों की किमत 20 रुपे भी निरागी ठीक है तुम जाओ कूड़ा प्रिती अपने आप बार फैंक देगी और बर्तन? बर्तन मैं साफ कर लो जब पानी आएगा तू अच्छा बीबी जी नमस्ते मैं जाती है प्रिती तुम ऐसे करो कि चार अंडो का हमलेट मरागर मुझे देदो और चिलके मकान मालिक के ब्रांदे में फैंक दो और फिर देखो मजा इससे जगड़ा बढ़ तो नहीं जाएगा? भई जगड़ा ही तो ब्राना है जगड़ा सोच समझ के करना ये जो सेट है ना कुछ घटिया किसम का आदमी है मुझे तो उसकी आँखों से यही लगता है कि ज़रूर मुझे से कोई छेड़ खानी करेगा ये आँखों से कैसे पता चलता है? क्योंकि उसकी आँखे आप से मिलती है क्या मतलब? मेरा मतलब मैं मुझे डर लगता है कहीं मुझे छेड़ी ना दे पुरी छेड़े का तो हम F.I.R लिखवा लेंगे, इसे हमारा कोट केस और स्ट्रॉंग हो जगा वैसे एक बात है, अगर वो ना भी छेड़े, F.I.R तो फिर भी लिखवाई जा सकती है क्या मतलब? मतलब यह कि मैं ठाने जाके उसकी रिपोर्ट लखवा के आता हूं कि उसने मेरी बीवी को छेड़ा है लेकिन उसने तो मुझे छेड़ा ही नहीं भी छेड़ने के बाद रिपोर्ट लखवाई तो क्या लखवाई तू अभी देखो, मैं ठाने जाके रिपोर्ट लिखवा के आता हूं, फिर देखो कैसे पुलिस आती है और उसे ठाने का इन्विटेशन देखे जाती है अभेड़े, ये भाठी कोणा है? ये ये ही है जी वो, क्यों परेख? तो ने अपने माखान मालिक की बीवी को चड़ा है? नाना मैं तो अपने प्लानिंग ही कर रहा था ये रोज मुझे तंग करता है जी, मैं तो घर के बाहर खड़ी भी नहीं हो सकती इंस्पेक्टर साब, इस आज भी का कुछ करो, हम इसे बहुत तंग है जी अभई, तुम्हें जरा हमार साथ थाने जलना पड़ेगा इंस्पेक्टर साथ थाने में कितनी दिर लगेगी इनको? मुझे बहन जी है तो वहीं जागर पता चलेगा हो सकता है कि एक दो राते हावारात में काटनी बड़े और ये भी हो सकता है कि एक हफ़ते दक जेल में रहना पड़े इसका मतलब मैं अपना टोठ ब्राश और पेस ताथ ही रख लूँ अगर आप हफ़ते के लिए जा रहे हैं तो एक हफ़ता मैं भी माइके लगाओ ऐसे मौके रोज-रोज कहां आते हैं और हाँ अगर आप हवालाद गए तो जो नथू की दुकान है न वहां से पेड़े लाना मत भूलना यही बात इसकी में बहुत बुरी लगती है कितनी हिंदी फिल्में तुझे दिखाई हैं हर फिल्म में जब भी पुलिस हीरो को पकड़ के ले जाती है तो हीरो रोटी रोटी जीप के पीछे भागती है और एक यह जब भी में हवाला जातू को कहती है कि पेड़े ले आना पेड़े ले आना वे इसमें इसका क्या कसूर है, नत्थू के पेड़े हैं ही बड़े स्वाल, शटाब, तो पुलिस का आदमी है कि नत्थू का एजेंट, हाँ, चलो, ले चलो से, ले चलो, ठीक है, इसमें नहीं बात कौन सी है, पित्थी, तू समझ की मैं ग्या हो रहा है, हाँ, भी नत्थू बाई, आओ, आओ, बटी, इस्ताजी, क्या हाल है, बड़े दिनों के बाद आना हुआ, बस याद, छे महीने हो गया, तेरे दुकान के पेड़े खाए हुए, बटी जी, छे महीने में हावालात का एक भी चक्कर नहीं लगा, चक्कर क्या लगना था, यार, छे महीने से प्र अभी लो टोनी दादा, ओ टोनी तू, ओ तू या क्या कर रहा है, अबे ओ, पिछ याट के बाद कर, जानता नहीं टोनी दादा है, ओभी तुम्हारा दादा होगा, यार, मेरा तो क्लास फैल होया, ओ यार यार नहीं हम दसमी में कठे फेल हुए थे, ओ भूल गया, अच्छ अच्छा अच्छा भट्टी तू, और यार मेने तरे को पहचाना है भी, चल वहाँ बैठते है, दो कड़क चाय बनाना, अभी लो अस्ताजी, यहर तू कभी बिला ही नहीं, मुझे पते ही लगा तू इसी चहर में रहता है, अब बता, तूरा घर कहा है, तू करता क्या है, यहर मेरा प्रापर्टी का काम है, प्रापर्टी? कौन सी प्रापर्टी? यहर कोई भी ऐसा मकान जिससे क्रायदा निकलता नहूँ, मैं सस्ते में खरी लेता हूँ, खाली करवाके उसे दुगनी कीमत पे बेज देता हूँ, यहर मेहनत मजदूरी का काम है, ऐसा मकान खाली क सेंट कंसेशन भी दे दूंगा ठीक है मुझे होर क्या जाईए बटी उस्ताजी कल आपकी पीछे वाली गली में बिलू बाच्छा ने कोठी खाली करवाई है अच्छा पांच लाग की खरीदी उस्ताजी और किराधर भगा दिया और अब पूरे आठ लाग की बेच रहा है कम से कम अड़ोस पड़ोस की खबर तो जरूर रखनी चाहिए तरी शादी हो गई हाँ चार पाइस सार हो गए तरी बीबी क्या करती है उससे क्या इदर उदर की खबर रखा करे हाँ मैं भी कई बार मैसूस करती हूं कि मुझे तुमारे काम में हाथ बटाना चाहिए पीती मैं भूलगे कि रवी का फोन आया था आज शाम उनके यहां पार्टी है क्यों उनकी साल गरा है नहीं उन्हें वो मकान किराये पे लिए वो एक साल हो गया और वो पार्टी इस खुशी में दे रहे हैं कि उनका मकान मलिक से एक बार भी जगड़ा नहीं हुआ सब आपके लिए दूद शबाश ओ सुनो यह दूद बापसी ले जाओ बहुत शाम को एक पार्टी है रभी जल्दी करो दो गेंड़े लहगे पार्टी शुरू होने में और अभी तक तुम्हारे पड़े नहीं लगे सुधा इतनी धूमधाम से तो तुम शादी की सालगिरा भी नहीं मिनाती शादी की सालगिरा हर साल आती है लेकिन एक मकान में एक साल लगाता रहने का मौका किरायदार को बड़ी मुश्किल से नसीब होता है वाकई सुधा पिछले छे सालों में हमने बारा मकान बदले और मुझे शिकीर नहीं होता कि इस मकान में रहते हमें एक साल हो गया सच रवी और पिछले एक साल में एक बार भी हमारा मकान मालिक के साथ जगड़ा नहीं हुआ यही तो मैं कह रही हूँ कि पूरा एक साल हो गया रवी और सुधा को यहां टिके हुए और अभी तक एक बार भी हमारा उनसे जगडा नहीं हुआ ऐसे किरायदारों के क्या फैदा? भई यह तो अच्छी बात है कि उनके साथ हमारा जगडा नहीं हुआ क्या अच्छी बात है अगर उनका यहां दिल लग गया तो वो कभी मकान नहीं चोड़ेंगे भाग्यवान अभी तो उन्हें एक साल ही हुआ है यहां आए हुए तो क्या दसार रखने का इरादा है? देखो जी पिछले महीने उन्होंने अपने आप दिवारों पे रंग रोगन करवा लिया और आज वो नए परदे खरीद कर लाए हैं मुझे उनकी निये ठीक नहीं लगती रोज तो तुम सुनते हो फला मकान किरायदारों ने दबोच लिया मैं तो कहती हूं इससे पहले के पानी सर के उपर से निकल जाए हमें उनका पानी का कनेक्शन ही काड़ देना चाहिए पानी का कनेक्शन बार में काड़ना पहले जाकर देखो कही पर देपके तो नहीं लगा रहे यह लिजे जी यह केप में लग गया और उस पे एक केंडल भी तो याद करवा देना था कहीं भूली न जाये मैंने सब को याद करवा दिया बस अपने मकान माले को कहना बागी है अरे जिसके और में हम यह पार्टी कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे इस घर में एक साल पूरा ह हुआ है उसे बुलाए ही नहीं सुधा मैं उनको सर्प्राइज देना चाहता हूं भरी महफिल में उनको लेकर आप और सबको बता दूंगा कि ऐसे देवता स्वरूप मकान मालिक भी होते हैं आई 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 बाई साफ आपकी उमर बहुत लंबी है हम लोग आपी को या साथ बज़े बताएंगे हाँ आप और मिसेस गुपतर तयार होके आज जरूर चाहिएगा वो तो आजाएंगे लेकिन ये बहुत जरूरी बात करनी थी आपसे भाई साब आज तो आप जो भी कहेंगे हम मानेंगे आप पहली तारीक से पहले-पहले मकान खली कर दीजिए है अपना समझ कर दे रहते हैं अपना समझ कर इसलिए तो कहता हूं के मकान खली करते हैं खर अब मैं चलता हूं आपने पाड़ी की तेयारी भी करनी है यह ची कहा वे भाई बड़ी वहांद कि तयरी है हैं अलो सदा हरे और आप तो एसे बैटो जैसे आपके इम्रचान में कंपार्टमेटा अगी होती है कंपार्टमेंट में तो पिर भी हो पोटी है जिए आटो फेल ही हो गया क्यों? क्या हुआ? अभी-अभी मकान मालिक ने मकान खाली करने का नोटिस दे दिया है और मुझे तो फिक्र लगी है, पार्टी का क्या होगा? पार्टी की तो आप फिक्र ना करें, हम खा करी जाएंगे लेकिन आप अपने मकान के बारे में सोचीह सुधा तुम फोन पे सबको बता दो कि पार्टी कैंसल बहाने के लगाऊंगी कुछ भी कह दो कि दुदा कुला रहा गेया कुटा केक खा गया कुटा कुटा मुदा कुछ भी लेकिन तुम सबको फोन कर दो प्लीज तुम्हारे साथ चल दो cleaning कुटा जो मैं क्या करूँ मकान बदल बदल कर मेरा तो आदा फंदीशे तूट चूट चुका है यार मुझे तो शर्म आती है लोगों को बताते हुए कि रवी मेरा दोस्त है मेरे जितने भी दोस्त है किसी ने कोठी रभाई हुई है किसी ने शोरूम पे तबजा किया हुआ और एक तूँ है हर अफ़ते मकान ढूंड रहा हुटा ठेले बे समान लाड़के क्या करूँ यार मेरी किसमत ही ऐसी है किसमत तेरी बड़िया है थ्री बेडरूम हाउस तरह पास है दिबोच ले से क्या मकान मालिक ने सारी उमर की कमाई अकठी करके मकान बनाया हो और मैं उसे दुबोच लू नहीं नहीं मेरी आत्मा नहीं मानती मुझे लगता है तेरी आत्मा भी तेरे शिरीर में कराएपर ही रह रह रही है अब मुझे दे मेरे पास पहले एक मकान था मकान मालिक से जहड़ा हुआ साथ हजार लेके मकान छोड़ा उसके बाद दूसरा मकान लिया सत्तर हजार वहां से लिए इस तरह छे मकान बनने के बाद मैंने अपनी कोठी करीड ली अब कोठी कराएपर है और मैं फ्री रह रहा हूँ फ्री? पिछले साल मकान मालिक ने कराया डबल करने को कहा फिर? डबल तो क्या करना था मैंने कराया दे नहीं बंद कर दिया नहीं मैं जमेलों में नहीं पढ़ना चाहता ठीक है फिर निकल जा जंगलों की तरफ लगा ले बिस्तरा किसी पेड के नीचे यार यही का कुटिया ले दे ना ले दे कुछ सस्ता सा दो कमर वाला मकान यार मेरे होते वे मकान खरीदना पड़े बड़े शर्म की बाद देख मैं लाक दोला खर्च कर सकता हूँ अगर इतने में कोई चोटा मोटा सस्ता सा मकान आता हो इतने में क्या आएगा यार खर तो काल आजाना चलेंगे किसी प्रॉपटी डिलर के पास ठीक है अपना दे कम ही प्रपटी है यह दे कुछ चार सू सुना नबर मकान बड़ी मॉक्वेगी जगा है कार्णर का मकान है ग्राउंड फोर बनावाद दो फ्लोर उपर बन सकते हैं सामने पार्क है पिछे मार्कट है एक फरलांग पर हस्पताल है दो फरलांग पर धुद की डरी श गटे कहां हैं कहां गटे हैं बाशो बिलकों लेवल सड़के हैं अपना तो काम भी प्रापर्टी का और कोठी की कीमत सिर्फ छे लाख छे लाख देखेजी मेरे पास तो दो लाख का बजट है अगर कही से उधार भी उठाओं तो मैक्सिमुम तीन लाख इतने ना तो फर को दिस्प्यूटटड प्रापर्टी मिल सकति हैं दिस्प्यूटट प्रॉपर्टी वो यार जिस में को ऐसा कृएधार भैटगा हो तो निगला नहीं कर वाही हैं wondering जो मैं इन जमेलों में नहीं पढना चाहता, मैं मेरी आत्मा नहीं मांती अग्राइंग डाइनिंग है कमरा उपण और टारस मखरा एक दम माडरन डजा इने माडरन फिर तो ब्लैक मनी शिपाने के लिए प्रविजन रखी होगी आपके तो खालं अ हां कोठी तो देखी लेनी चाहिए एक कोठी कोठी आगा मंगाऊं इसकूटर आएक अ तो स्कूटर कोठी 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 तो अच्छी है टेरिस भी बढ़िया है यार तो इमेजिन का थी शाम का समय हो तू और मैं टेरस पर बैटेश पर बैटेश पर बाबी घरम घरम टिक्या बनाके लाए बीच में से धुआ निकल रहा है होई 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 पर यार कोठी तो खाली हो जाएगी ना यार टिक्यों का सारा मज़ाइख खराब कर दिया तो यार मैं तो कहता हूँ अधर कोठी पसंद है ना तो आज ही ब्याना देदो पांच पांच रुपए लगते हैं बैसाब कबाल करते हैं जी आप सामने साफ लिखा है तीन रुपए आप पहले बार जिस्ट्रीक रवाने आये हैं वह समझागा यहां जो जितने पैसे मांगता है दिये चल यहां साइकल से लेकर स्टेट ऑफिस्टर तक किसी ने को लोगी मुबारको रिजिस्ट्रीत होगी चलो कम से कम एक भार तो हलका हुआ यह बैप काफी हलका हो गया हूँ सारे पैसे निकल गए यार इतने पैसे खरुच की है कूठी का मालिक भी बना लेकिन अंदर भी नहीं गुशा देंगे यार कल तो दस बैज आना फिर बनाएंगे स्कीन टोनी जी यह पूरे बीस हजार ह अगिन्य क्या है तो फिकर ना कर रहा भी यार तेरे किरायदारों को ऐसा भगाएंगे ऐसा भगाएंगे कि घर तो क्या शहर छोड़के भाग जाएगे पर यार कोई लड़ाई जगडा तो नहीं करना पड़ेगा ना ना यह तो उन्हें कविताय सुना कर भगाएंगे अब कल 11 बजे तू 600 नंबर कोठी के अंदर होगा और वो बाहर जो और समान बाहर भाइंग दो यार लगता आज कल तेरा बिजनस काफी चल रहा हर रोज एक नहीं चोट लगी होती है नहीं बे आज कल साइकल सिख रहा नो तो किर जाता हूं इतर उतर टोनिल जी पोटी तो खाली हो जाएगी अब अब अ तू देखता जा अंदर क्या होता है और अ चाल गई गाम है, टाइम हो गया, बिलू बाश्चा इंजार कर रहा होगा अबे बास सोन, तेरे खयाल से बिलू बाश्चा नो वो कोटी कितने में खरीदी होगी? कौन सी कोटी? अबे वो ही जो हम खाली कराने जा रहे हैं अरे हमें क्या? बास, अंदर तो अपनी बिराजरी के आदमी लगते हैं लगता है बिलू बाश्चा के आदमी है तुम तो कह रहे थे अंदर दो तिन छोक रहे हैं किसे कालेज वालेज के? यार, प्रॉप्री डीले ने तो यही बताया था जूट बोल गया साला यार अगर हमें पता होता कि बिलू बाश्चा के आदमी है तो हम कोई और मकान देख लेते यार, कोटी तो खाली हो जाएगी ना अब खाली तो करवाएंगा ही पांच साथ आदमी और मंगवाने पड़ेंगे दस हजार और लग जाएगा ठीक है यार, तो मकान खाली करवा किसी भी तरीके से ठीक है, मैं दो घंटे बाद आठ दस पहलवानों के साथ यही मिलता हूँ तब तक दस हजार का इंचिजाम करो एह, चलो यार, अब दस हजार कहां से लाओं? मेरे घर में तो पांच पड़े हैं कोई बाद ने, पांच मेरे घर भी बढ़े हैं ऐसे करते हैं, पहले तेरे खाल चरके पांच उठा लेते हैं ठीक है, जल जल दिकर यार, तुन्हें एक साल से मकान का खिराया नहीं दिया तेरा मकान मालिक तुझे कोठी खाली करने को नहीं कहता यार, कोठी खाली करवाना हर एक के बस का काम नहीं अगर असान काम हो, तो जगड़े वाली कोठी यां इतनी इसानी से न बिकें यार, वो देख, तेरी बगल में भी किसीने मकान खाली करया लगता है हाँ यार, लगता तो मुझे भी ऐसे ही है हरे उसने आप से तंग आके ये कोठी बेश दी है किसको? छेसो नमबर वाले बिल्लू बादशा को जिस गली में किराएदार से जगडा न हो उस गली में हमें घर लेना नहीं जिसके घर से किराएदार निकलता न हो उसके घर का ही सौदा रहेगा सही जिस गली में किराएदार से जगडा न हो हाँ ये गुंदे ये डंदे सभी जोड़के तू डरा दे उसे उसकी टांग तोड़के वो चला जाएगा फिर ये घर छोड़के जिसके घर को हरपना मुश्किल लगे उसके घर का तो सौदा ही करना नहीं जिस गली में किराएदार से जगडा न हो उस गली में हमें घर लेना नहीं हम में बड़के बाएद बाएदार मुश्किल बाएदाव श्णाएदाब ले पर सौ तो सौदाओ, आपर उसके घर तो झाली इस अड़के ये उसके टामना मुश्किल उसक एमानाम झाल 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 टो झाल झाल झाल